खास्दार सांस्रतिक महुत्सव में प्रसिद अभीनीता इवं कवी शैलेश लोड़ा के नीतरत में देश के विभेन प्रांतों के कवियों ने हास्य दैंग प्रस्तुत किये दर्शत कारिक्रम के शुरू से लेकर अन तक हसी से लोट पोर्ट होते नजर आए खास्दार महुत्सव के आटवे दिन हास्य कवी सम्मिलन में पार्थ नवीन गजेंदर प्रियांशु गोविन राथी अशोक चरन योगिता चोहान संजे जाला वा नाकपुर की प्रसिद्ध हिंदी कवी प्रोफेसर मधुपांडी ने हिस्सा लिया पार्थ नवीन ने उत्त इंगटकरी उपमुख्य मंतरी देवेंद्र फर्णवी समित अन्नी जन प्रतिनीदी और गण्मानी नागरे को पस्तित थे मैं एक कमिसम्मेलन प्रारम करता हूँ आदानियमा आपको बढ़ाई देना चाहूँगा बहुत दिनों के बाद कोरोना के स्कुरूर काल के बाद इतने लोग हम हस्ते खिलते हुए देख रहे हैं आप देखिए ऐसा लगराज जैसे मनुष्य नहीं गमले रखे हुए हूए कोरोना की जो इस सितिया हैं साथ हमने तो कोरोना में से भी हाथ से निकाली का प्रयास किया वो एक दिन मेरी पतिन ने मुझसे कहा कोरोना के समय मैंने का कोरोना से बचने के कोई दो उपाय बताओ मैंने का पहला भीड में बच जाओ उसने का दूसरा मैंने का भीड में तो की करतार तुम ही हो बाडी बीना तार तुम ही हो शब्दो की करतार तुम ही हो बाडी बीना तार तुम ही हो चाहे बना दो चाहे मिटा दो धार तुम ही आधार तुम ही हो चाहे बना दो चाहे मिटा दो धार तुम ही आधार तुम ही हो शेत्वाहिनी अर्चन का अभिनंदन लेकर आई हूँ तेवे चर्णों में वन्दन का चन्दन करता हूँ अधनी घटकरी जी और देवन पर्मनेंद से आप एठे हैं आपको साधर पड़ाम करता हूँ चार पंक्तों से अपने कावेवपाट की शुरुवात करता हूँ हसने असाने के लिए आपके बीच में बुलाया गया हूँ क्योंकि रुलाने के लिए तो आपके रिष्टेदारी बहुत है मैं चार पंक्तों से कावेवपाट की शुरुवात करता हूँ इसरा खैलात सुनो की बरसा उसी जजबात में नहाता चला जाओंगा रिदाय किलाय पर होकर अभय यहाँ जय को उदाय पर लाता चला जाओंगा कलियों से डालिया, कविता से तालिया, जीजा जी से सालिया मिलाता चला जाओंगा केमरा परसन अमोल के साथ अभिशेक पांसी बीसे न्यूस नागपुर